हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। ये देखिए, हमने ये गले से शुरू होने वाली बेबी cardigan बनाई है। इसे हमने 95 फंदों से स्टार्ट किया है ऊपर से, ठीक है। फिर ये हमने ऊपर का ये बनाया है यहाँ से यहाँ तक, फिर बाजू और फिर ये नीचे का पार्ट बनाया है। इस तरह से ही हमने इसे बनाकर तैयार किया है और हमने इसकी लेंथ की है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये इतना बना लिया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच लाइन बनकर आई हैं इस तरह से। और ये हमने चौबीस जाली बना ली है। ये चार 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 के कर से चौबीस जाली बनकर आई हैं और ये साढ़े छः इंच का हो गया है इस तरह से। साढ़े छः इंच के करीब ये हो गया है। अब हम फिर से इसके फंदों को डिवाइड करेंगे। ये जो ये है, ये फर्स्ट पार्ट है फ्रंट का, ये बाजू है, ये बैक पार्ट है, ये फिर से बाजू है और ये फ्रंट पार्ट है इधर का। तो पहले हम बाजू बनाएँगे। इन फंदों को, ये जो फ्रंट का पार्ट है इसको हम दूसरी सिलाई में डालेंगे। इस सिलाई में इस तरह से इस सिलाई में डाल लेंगे। ये यहाँ से यहाँ तक थर्टी वन फंदे लिए हैं यहाँ तक। अब ये बीच में नौ फंदे हैं। अब इनमें से चार फंदे हम इसमें प्लस करेंगे और पांच फंदे इधर की साइड बाजू जो होती हैं उसमें प्लस करेंगे इस तरह से। एक, दो, तीन, चार। अब ये पैंतीस फंदे हैं इधर की साइड में, ये पैंतीस फंदे हैं। इनको हम ऐसा ही छोड़ देंगे और ये जो फंदे हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक, इनमें हम बाजू बनाएंगे। इन फंदों को अब हम दूसरी सिलाई में लेंगे इस तरह से। यहाँ से शुरू करेंगे हम इस तरह से। इन फंदों को इस सिलाई में लेते हैं। दो, तीन, चार, पाँच। और अब ये बीच के सभी फंदे बुनकर इस सिलाई में लेंगे, ठीक है, यहाँ तक। अब ये यहाँ तक बना लिए हैं। अब ये बीच में डिजाइन के नौ फंदे हैं, इसमें से चार फंदे इसमें प्लस करने हैं, पांच फंदे प्लस करने हैं बाजू में और चार फंदे यहाँ पर पीछे की साइड रखेंगे। तो इसमें से पांच फंदे और ले लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह से ये बाजू में फिफ्टी टू फंदे हैं। अब इनको पहले हम बाजू को बनाएँगे, इसको यहीं छोड़ेंगे। ये वाली बाजू बनाने के बाद फिर ये बैक साइड के फंदे हम इस सिलाई में डालेंगे। ये जो सिलाई है जिसमें फ्रंट के फंदे हैं, इसमें डालेंगे और फिर ये वाली बाजू बनाएँगे, दूसरी बाजू बनाएँगे इन फंदों को दूसरी सिलाई में डालकर। फिर ये वाली बाजू बनाएँगे। ये वाली बाजू बनाने के बाद फिर ये फंदे उसी सिलाई में डालेंगे। दोनों बाजू बनाने के बाद फिर से हम बनाएँगे नीचे की, नीचे का पार्ट बनाएँगे फिर से। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम बाजू बनाएँगे, पहले पहली बाजू बना लेते हैं, फिर दूसरी बाजू बनाकर फिर नीचे से बनाकर दिखाएँगे आपको। ठीक है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पहले बाजू बनाई है, ये एक बाजू है, ये दूसरी बाजू है। ये दोनों बाजू बनाने के बाद फिर हमने इनको एक साथ बनाया है नीचे से, नीचे का पार्ट ये सब एक साथ बनाया है। ये फ्रंट दोनों साइड के और बैक साइड का दोनों एक साथ बनाया है। ठीक है, ये हमने बाजुओं में लिए थे दोनों में, इसमें फिफ्टी टू फंदे थे, दोनों बाजू में फिफ्टी टू फंदे थे और ये हमने इसकी लेंथ रखी है नौ से दस इंच के करीब रखी है। ठीक है, और ये है इसमें one forty six, total one forty six फंदे थे और इसमें ये चौदह फंदे पट्टी के गए, बटन पट्टी के, सात फंदे ये, सात फंदे ये, और बाकी के फंदे ये हैं। चौदह फंदे पट्टी के जाने के बाद फिर हमने वन थर्टी टू फंदों पर ये डिज़ाइन बनाया है इस तरह से। ये डिज़ाइन हमने किस तरह से सेट किया है, इस तरह से देखिए, इस तरह से हमने ये बनाया है ऊपर से, ये यहाँ से इस तरह से, ये यहाँ पर ये हमने शुरू में एक फंदा सीधा लिया है, यहाँ पर ये बनकर आया है इस तरह से। एक फंदा हमने हर बार यहाँ पर सीधा लिया है और ये फिर इसके बाद ये डिज़ाइन बनाया है। तो ये बहुत ही आसान और जल्दी बना, जल्दी बनने वाला डिज़ाइन है। इसे अब हम बनाना सीखेंगे, इसे अब हम आपको अलग से बताएंगे। ये तो हमने बना दी, अब इस ये डिज़ाइन बनाना सीखेंगे हम। ये जो डिज़ाइन है इसको बनाना सीखेंगे। और हमने इसमें काज बनाए हैं बटन के लिए, बटन होल छः काज बनकर आए हैं इसमें। जगह जगह इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पर हमें काज बनाने होते हैं। अब ये डिज़ाइन बनाएंगे हम। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने इसमें चौबीस फंदे लिए हैं। सिक्स मल्टीपल करने के बाद चौबीस फंदे लिए हैं। हमें इसमें इसे बनाने के लिए सिक्स मल्टीपल के फंदे चाहिए। तो यहाँ पर ये चौबीस फंदे हैं और ये फर्स्ट रो है, सीधी साइड से डिजाइन शुरू होता है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन कंप्लीट होता है। ऐसा स्टिच का फंदा छोड़ने के बाद यहाँ से स्टार्ट होता है, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। फिर से ऊन आगे करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो। फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। आखिर में पांच फंदे बचे हैं, दो फंदे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ऐसे स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। हमने शुरू में भी चार फंदे उल्टे लिए हैं और आखिर में भी चार फंदे लिए हैं उल्टे। और ये उल्टी सिलाई है, दूसरी सिलाई उल्टी सिलाई है। ये हर बार उल्टी सिलाई हमारी उल्टी बनेगी। हर बार जब भी हम उल्टी सिलाई बनाएंगे तो उल्टी सिलाई हमारी हर बार इसी तरह से उल्टी बनाएंगे। इस सिलाई को उल्टी उल्टी बनाकर पूरी कर लेते हैं। सीधी सिलाई है, सीधी साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे, इसे हम फर्स्ट रो की तरह बनाएंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, यहाँ से यहाँ तक। अब दो फंदे सीधे, एक, दो, यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन कंप्लीट होते हैं, एक, दो। फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो। आखिर में पांच फंदे हैं, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। ऐसे स्टिच का फंदा सीधा बनाएंगे। तीसरी सिलाई पूरी होती है, चौथी सिलाई रॉन्ग साइड है, इसे पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट करेंगे। चौथी सिलाई पूरी होगी, पांचवी सिलाई है सीधी साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आ गए, यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये यहाँ से चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, छह फंदों का एक डिजाइन कंप्लीट होता है। यही फंदे आगे रिपीट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ऐसे स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। पांचवी सिलाई पूरी हो गई, सातवीं, छठी सिलाई उल्टी है, ये पूरी उल्टी बनाकर पूरी करेंगे। छह सिलाई पूरी हो गई है, सातवीं सिलाई है सीधी साइड। यहाँ पर थोड़ा डिजाइन शिफ्ट करेंगे। यहाँ पर अब हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, जहाँ दो फंदे सीधे हैं, और यहाँ साइड में दो फंदे उल्टे बनाएंगे। यहाँ चार फंदे बीच में हैं तो एक फंदा इधर की साइड लेंगे, एक फंदा इधर की साइड, और बीच के दो फंदे सीधे बनाएंगे। इस तरह से पहला फंदा स्लिप बनाएंगे। अब यहाँ से एक फंदा उल्टा बनाएंगे। शुरू में एक फंदा स्लिप किया, फिर एक फंदा उल्टा बनाया, ऊन पीछे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू करेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो, ऊन आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये एक डिजाइन कंप्लीट होता है। दो फंदे छोड़ने के बाद एक फंदा स्लिप किया, फिर एक फंदा उल्टा बनाया। उसके बाद से रिपीट पैटर्न शुरू होता है। दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन कंप्लीट होते हैं। दो फंदे सीधे, एक, दो, ऊन आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक तीन डिजाइन कंप्लीट होते हैं। एक और ये दो और तीन, एक, दो, तीन, तीन डिजाइन कंप्लीट होते हैं। आखिर में चार फंदे बचे हैं, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा, इस तरह स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। सातवीं सिलाई पूरी होती है, आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड है, इसे पूरी उल्टी उल्टी बनाकर पूरी करेंगे। नौवीं सिलाई है सीधी साइड, पहला फंदा स्लिप करते हैं, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे छोड़ने के बाद यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू होता है। दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन कंप्लीट होता है। दो फंदे छोड़ेंगे, उसके बाद दो एक डिजाइन कंप्लीट होता है। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। दो डिजाइन कंप्लीट हुए। दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। आखिर में चार फंदे हैं, दो फंदे सीधे बन बुनते हैं, एक, दो, ऊन आ गए, एक फंदा उल्टा।
ऐसा स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। नौवीं सिलाई पूरी होती है, दसवीं सिलाई रॉन्ग साइड है, इसे पूरी उल्टी उल्टी बुनकर पूरी करते हैं। ग्यारहवीं सिलाई है सीधी साइड। पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आ गया, एक फंदा उल्टा। दो फंदे छोड़ने के बाद यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू करते हैं। दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये एक डिजाइन कंप्लीट होता है। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। आखिर में चार फंदे बचते हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ऊन आ गए, एक फंदा उल्टा। ऐसा स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। ग्यारहवीं सिलाई पूरी हो गई, बारहवीं सिलाई रॉन्ग साइड है, इसे पूरी उल्टे उल्टी बनाकर पूरी करते हैं। ये देखिए बारह सिलाई पूरी होने पर इस तरह से बहुत प्यारा डिजाइन बनकर आया है। उल्टे सीधे फंदे बनाने बनाते बनाते ये डिजाइन बन गया है। बहुत आसानी से डिजाइन बनता है और बहुत सुंदर भी लगता है। बच्चों के लिए बहुत ही सुंदर डिजाइन है ये। बड़ों की में भी बना सकते हैं, जैकेट cardigan में, स्वेटर में बना सकते हैं इसे। अब ये हम बारह सिलाई पूरी होने के बाद फिर से ये बारह सिलाई रिपीट करेंगे। फर्स्ट रो से फिर से रिपीट करके बताएंगे। पहला फंदा स्लिप, ऊन आ गए, यहाँ से रिपीट पैटर्न शुरू करते हैं। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ऊन पीछे दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए ऐसा स्टिच का फंदा छोड़ने के बाद चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, इसी तरह से उल्टे सीधे बन, फंदे बनाते बनाते ये डिजाइन कंप्लीट हो जाता है। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ऊन पीछे दो फंदे सीधे, एक, दो, ऊन आगे चार फंदे उल्टे, आखिर में चार फंदे उल्टे लेते हैं, एक, दो, तीन, चार। ऐसे स्टिच का फंदा सीधा बना लेते हैं। ये देखिए इसमें शुरू में चार फंदे उल्टे हैं, आखिर में भी चार फंदे उल्टे हैं, उल्टे उल्टे सीधे उल्टे सीधे फंदे बनाते बनाते ये डिजाइन बनकर आ जाता है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से नज़र आएगा। और हमने इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक फंदा सीधा लिया है पट्टी के बाद, और यहाँ पर भी यहाँ पर भी एक फंदा सीधा लिया है। इस तरह से हमने डिजाइन को सेट किया है। इसमें सिक्स मल्टीपल के ही फंदे चाहिए होते हैं। आखिर में ये चार फंदे उल्टे, फिर तो आखिर साइडों में एक एक फंदा सीधा लेना है। ठीक है, अगर आपको फंदे कम ज़्यादा हों तो उसे घटा या बढ़ा सकते हैं डिजाइन के हिसाब से। इस तरह से ये बनकर आया है।